बहुत सईशे कि हम आह भी करते हैं तो हो जाते हैं पधनाम कई बार चुप हो जाती है, लेकिन उनकी निदिन मैजबूरिया है, लेकिन चाहे वो बच्चे इनिवर्सटीज में जो आगपूरे देश भर में भेल गए है, और उनकी ताकत दिखाई दे रही है, विकॉस यही जो ताकत है, यह नौजवानों की, यह एक पीडी जो होती है, यह एक जो नौजवान होते हैं, अब शूभानों के इनिखा दोएः ढ़ाटी थैडा, क्या दोर्गकर होती है, भी हाली में कुछ दिर पहले हमारे साथी, शुषान सिंग, जो आपने देखा होगा संदार आं इंडिया, उनको त्रोग्राम से निकाल दिया, क्योंके उन्ह ने किसी चीज के खिलाफ आवाज उठाई, तो उनको कहा गया कि आप प्रोग्राम से तालुक नहीं रख सकते हैं, और रीजिन नहीं दिया, लेकिन हम सब जानते हैं, रीजिन क्या है, अब बॉस, ये तो मतलब, आम ट्विस्टेंग, दमकी देखें, कर ये नी होगा, तो फि हैं, हम सब में कहीं न कहीं डी एने में आई हैं, वो तो बोलेगा कहीं बॉस, कब तक चुप रखोगे तुम, और राकेश हमाने आई, बहुत अच्छी बात करी, कोशेर ये था कि चमन में इखतलातِ रंगो बूर से बात बनती है, चमन याने गाडन, इखतलात याने अलग तूटी हुई कष्टी, ये मुल्क का हाल है आज, दी मॉनिटाइजेशन पकर लीजिए, या अनेप्लॉइमेंट पकर लीजिए, एकॉनमी पकर लीजिए, तो अंधेरी रात, तूफानी हवा, तूटी हुई कष्टी, यही असबाब क्या कम थे केस पे ना खुदा तुम हो पहले इससे तो डी कर लो, तुम हिंदू-मुसर्मानों को लड़ाने में लगे यहों गया, अमिन बॉस, मैंने कहा था पढ़ा भी था कहीं, आप लोगे सुना होगा हो, लेकिन ये खेल बंद करो यार, बात करो आगे क्या करना है, रोटी दो, मकान दो, कपड़ा दो, इसक में लगे होगे हो, एक पार्टी आती है, चलिए समये, कॉंग्रेस करण थी कहते हैं, उन्होंने का, चलो ठीक है मान लिया, आप क्या कर रहे हैं, आप आके बात कीजिए, आप स्कूल बनाएंगे, आप एजुकेशन करेंगे, आप हेल्थ पॉलिसी करेंगे, आप अनेप्ल कि ये अलाओड है, ये जो सिटिजन अमेंडमेंट एक्ट है, ये बहुत ही खतरनाक और बहुत ही कम्यूनल एक्ट है ये, और जिसके खिलाफ हमारे कॉंस्टिटूशनली, ओपिनली कहा है, और हमारे इस मुल्कों जो बनाने वाले हमारे माईबाफ थे, चो चाहें वो सरद करें न हम कहां खिलाफ कर ह है। अरे कि चला रकी सको और बना हो या, क्वै खिलाफ ने कर इतना खुब्सूरत ही कहा है और यह मैं पढ़ना चाहूँगा कि लगेगी आग तो आएंगे घर कई सद में लगेगी आग तो आएंगे घर कई सद में यहां पे सिर्फ हमारा घर थोड़ी है और यह आखरी लाइंग कि सभी का खून है सभी का खून है शामल यहां की मित्टी में किसी के बाप का हिंदुस्तान तो लिए